हेलो फ्रेंड्स, मैं Sushma Kuhad, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही सुंदर और बहुत ही आसान flexible डिज़ाइन लेकर आई हूँ। आज मैं आपको डिज़ाइन बनाना सिखाऊँगी कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। फ्रेंड्स, इस डिज़ाइन को आप बच्चों के sweater, gents sweater, girls top, frock, kurti, cap, high neck, baby sweater, cardigan, jacket, boys sweater किसी भी प्रोजेक्ट पर अप्लाई कर सकती हैं। सभी प्रोजेक्ट पर ये डिज़ाइन बहुत ही सुंदर लगता है। ये डिज़ाइन बहुत ही flexible होता है। ये इसकी सीधी साइड है और उल्टी साइड से ये डिज़ाइन ऐसा दिखता है। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आपको चार के मल्टीपल फंदे लेकर दो फंदे एक्स्ट्रा लेने होंगे, तो ये डिज़ाइन आपके प्रोजेक्ट पर इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा। चार के मल्टीपल देखिए, आप इसमें चार फंदे गिन लीजिए, फिर से चार, फिर से चार, फिर से चार, तो बार बार चार चार फंदे गिनते जाइए और लास्ट में आपके दो फंदे होने चाहिए। ये डिज़ाइन सीधी साइड से शुरू होता है और चार सिलाइयों में डिज़ाइन कंप्लीट हो जाता है। आपको किसी प्रोजेक्ट के लिए फंदे बढ़ाने हो तो आप इसमें उल्टी साइड से फंदे बढ़ा लीजिए और फिर सीधी साइड से ये डिज़ाइन शुरू हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, जो डिज़ाइन की पहली सिलाई मैंने यहाँ से बनाई, वही पहली सिलाई मैं आपको यहाँ से बनाकर दिखाऊंगी। तो आप अपने sweater के लिए कोई भी बॉर्डर बना लीजिए। बॉर्डर के बाद जो फंदे बढ़ाने हों आप इसमें उल्टी साइड से फंदे बढ़ाकर सीधी साइड से डिज़ाइन को शुरू कीजिए। तो बॉर्डर के बाद आप जो पहली सिलाई बनाएंगी वही पहली सिलाई मैं आपको यहाँ से बता रही हूँ। तो ध्यान दीजिएगा, सीधी साइड है और पहली सिलाई है। पहला फंदा इसका एज स्टिच है, इसे उतारिए या उल्टा बनाइए, ये आपकी अपनी मर्जी है। तो देखिए एक और ये दो। अब यहाँ पर देखिए मैंने दो फंदे उल्टे बनाए हैं। धागा पीछे करेंगे, एक और ये दो। इन दोनों फंदों को हम हल्का सा लूज करेंगे। आगे की साइड से इन दोनों फंदे में सिलाई डालेंगे और दो का एक फंदा बना देंगे। अभी हम इन फंदों को सिलाई से उतारेंगे नहीं और इनको देखिए अलग-अलग करेंगे। ये जो इसका फर्स्ट वाला फंदा है इसमें यहाँ आगे से सिलाई डालेंगे, एक बार इस फंदे को हम फिर से बुन देंगे। तो देखिए दो फंदे से हमारे वापस दो हो गए और अब इन दोनों को हम उतार देंगे। ये जो हमने चार फंदे का डिजाइन बनाया, अब इसी को बार-बार रिपीट करेंगे। तो देखिए धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे, एक और ये दो। दो फंदों को हल्का सा लूज करेंगे आगे से सिलाई डाल लेंगे और दो का एक फंदा हम सीधा बना देंगे। अभी इन फंदों को हम सिलाई पर ही रखेंगे और दोनों को अलग अलग करेंगे। ये जो इसका फर्स्ट वाला फंदा है, इसमें आगे से ऐसे सिलाई डालेंगे और फंदे को हम सीधा बना देंगे। अब दोनों को उतार देंगे। यही चार चार फंदे का डिजाइन बार बार रिपीट करना है। तो धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे और ये देखिए एक और ये दो, इन दोनों फंदों को इस तरह से हल्का सा लूज कर लेंगे। फिर आगे से सिलाई डालकर दो का एक फंदा सीधा बना देंगे। और ये जो दो फंदे हैं इनको अब थोड़ा सा ऐसे करेंगे। तो ये जो फर्स्ट वाला फंदा है अब इसमें हम आगे से सिलाई डालेंगे और इस फंदे को हम सीधा बुन देंगे। तो देखिए दो से हमारे वापस दो हो गए और इन दोनों को अब सिलाई से उतार देंगे। फिर से इसी डिजाइन को रिपीट करेंगे, दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे करेंगे, दो फंदे ये जो हमारे हैं इनको ऐसे लेंगे, थोड़ा सा लूज करेंगे, आगे से सिलाई डालकर दो का एक फंदा हम सीधा बना देंगे। तो यहाँ अभी हमारा एक फंदा कम हो गया है, तो इन दोनों फंदों को ऐसे करेंगे, ये जो फर्स्ट वाला है इसमें आगे से सिलाई डालेंगे और दो का एक फंदा ऐसे, ये मतलब हमने फर्स्ट वाले में से एक बार फिर से बना दिया तो हमारे वापस दो फंदे बन जाते हैं। फिर इन दोनों को एक साथ उतार देंगे। फिर इसी डिजाइन को रिपीट करना है, धागा अपनी तरफ, दो उल्टे, एक दो, धागा पीछे की तरफ करेंगे, दो फंदों को हल्का सा लूज करेंगे, आगे से सिलाई डालकर दो का एक फंदा सीधा बना देंगे। अभी इन दोनों फंदों को हम उतारेंगे नहीं, ऐसे थोड़ा अलग करेंगे दोनों को। और ये जो फर्स्ट वाला है इसमें हम सिलाई डालेंगे और इस फंदे को हम सीधा बना देंगे। तो दो से वापस दो हो गए और इन दोनों को सिलाई से उतार देंगे। फिर से डिजाइन को रिपीट करेंगे, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे करेंगे, दो फंदे को हल्का सा पहले लूज कर लेंगे, आगे से सिलाई डालकर दो का एक कर देंगे। फिर इस फर्स्ट वाले फंदे को देखिए, दोनों को पहले अलग-अलग कर लेना है आपने, और फिर ये जो फर्स्ट वाला है इसको हम सीधा बुन देंगे और दोनों को एक साथ उतार देंगे। आपके जितने भी फंदे हों यही चार चार फंदे का डिजाइन आपको बार बार रिपीट करना है। दो उल्टे बनाने हैं, दो फंदे को लूज करके आगे से सिलाई डाल देनी है और दो का एक फंदा हम बना देंगे। अब देखिए दो का एक किया तो एक फंदा कम हो गया, लेकिन अभी जो दोनों फंदे सिलाई पर हैं इनको ऐसे करेंगे, फर्स्ट वाले में आगे से सिलाई डालेंगे, इसको सीधा बुनेंगे और दोनों को उतार देंगे, तो फंदे हमारे इक्वल हो जाते हैं।
लास्ट के दो फंदे उल्टे। तो पहली सिलाई हमारी डिजाइन की यहाँ पर कंप्लीट हो गई। दूसरी सिलाई उल्टी साइड पर, जो फंदे इधर हमारे उल्टे बने वो यहाँ सीधे बनेंगे, जो इधर हमने दो सीधे बनाए वो हमारे यहाँ उल्टे बनेंगे। तो दूसरी सिलाई को ध्यान से देखिए, पहला फंदा एज स्टिच है, इसे उतारिए या उल्टा बनाइए। पहले फंदे को मैं दोनों तरफ से उल्टा बुन कर लेती हूँ, जिससे इसकी जो किनारी होती है ये मुड़ती नहीं, ये बिल्कुल सीधी सीधी रहती है। तो एज स्टिच को उल्टा बुनने के बाद धागा पीछे करेंगे और एक फंदे को हम सीधा बना देंगे। तो ये दो फंदे स्टार्टिंग के हमने ऐसे रखने हैं। अब धागा अपनी तरफ, दो उल्टे, एक और ये दो, फिर धागा पीछे, ये दो फंदे जो हमारे सीधी साइड से उल्टे थे वो यहाँ सीधे हो गए। तो देखिए दो उल्टे दो सीधे बनेंगे। अब धागा अपनी तरफ, दो उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, फिर धागा अपनी तरफ, दो उल्टे, धागा पीछे, दो सीधे, फिर धागा अपनी तरफ और ये दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे, दो सीधे, धागा अपनी तरफ, दो उल्टे। पूरी सिलाई का आपका ऐसे ही क्रम बनता जाएगा। स्टार्टिंग में है कि हमने एक फंदे को एडजस्ट स्टिच को उल्टा बुन लिया, फिर एक सीधा, उसके बाद तो दो उल्टे, दो सीधे, दो उल्टे और फिर ये दो सीधे, फिर धागा अपनी तरफ और दो उल्टे। फिर लास्ट में हम थोड़ा सा ऐसे ही करेंगे, एक फंदा सीधा बुन देंगे और एक को हम उल्टा बुन देंगे ताकि ये एडजस्ट स्टिच है सिलाई में आए और सीधी सीधी लाइन हमारी बनती जाए। तो दो सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। तीसरी सिलाई सीधी साइड पर, देखिए पहले वाले दो फंदे हम उल्टे बनाएंगे तीसरी सिलाई पर, धागा पीछे, फिर दो फंदे हम सीधे बनाएंगे, फिर धागा अपनी तरफ और दो फंदे उल्टे। पूरी सिलाई अब आपकी ऐसे ही जाएगी, स्टार्टिंग के दो उल्टे, फिर दो सीधे, दो उल्टे, दो सीधे, जितने भी फंदे हों पूरी सिलाई में ऐसे ही बनाते जाना। तो मैं ये दो उल्टे और दो सीधे करते हुए इसकी तीसरी सिलाई को कंप्लीट कर देती हूँ। तो ये देखिए लास्ट तक हमने सिलाई को बना लिया है। लास्ट के दो फंदे हमारे उल्टे आ गए। तो तीन सिलाइयाँ हमारे डिजाइन की कंप्लीट हो गई। चौथी सिलाई उल्टी साइड पर, चौथी सिलाई ठीक दूसरी सिलाई के जैसे बनेगी। पहला फंदा हम उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे, एक सीधा। अब धागा अपनी तरफ करके दो उल्टे, फिर दो सीधे, धागा पीछे किया, देखिए हमने दो फंदे सीधे बना दिए, फिर धागा अपनी तरफ और ये दो फंदे उल्टे। पूरी सिलाई अब आपकी ऐसे ही जाएगी।
यहाँ तीसरी सिलाई पर आपको सीधे उल्टे फंदे नज़र आने शुरू हो जाएंगे, ज़्यादा ध्यान भी नहीं रखना पड़ेगा, अपने आप दिख जाएंगे। जो उल्टे हैं वो उल्टे बनाइए और जो सीधे हैं उनको सीधा करते हुए इस सिलाई को आप कंप्लीट कर दीजिए। ये हमारे डिज़ाइन की चौथी सिलाई है। चार सिलाइयों में ये डिज़ाइन ओवर होता है। देखने में बहुत ही सुंदर है, एकदम flexible सा ये डिज़ाइन है, बनाने में बहुत ही आसान है। इससे जो न्यू बिगनर्स हैं, जिन्हें सिर्फ सीधा उल्टा बुनना आता है, वो भी इस डिज़ाइन को आसानी से बना सकती हैं। लास्ट में भी देखिए एक सीधा हो गया और एज स्टिच को हमने उल्टा बना दिया। तो फ्रेंड्स ये हो गई हमारी चार सिलाइयाँ कंप्लीट। इन्हीं चार सिलाइयों को दोहराते हुए जाना है तो आपका इस तरह से बहुत ही प्यारा सा डिजाइन बनता जाएगा। चलिए थोड़ी सी स्टार्टिंग आपको बताती हूँ ताकि कोई दिक्कत ना हो। देखिए पहला फंदा उतारिए या उल्टा बनाइए, एक, और ये दो फंदे हमने उल्टे बनाए, धागा पीछे करेंगे, दो फंदे को ऐसे हल्का सा लूज करेंगे, आगे से सिलाई डालेंगे, दो का एक फंदा सीधा बनाएंगे, फिर इन दोनों को थोड़ा अलग-अलग करेंगे। जो फर्स्ट वाला फंदा इसमें आगे से सिलाई डालेंगे और एक बार इसे सीधा बुन देंगे और दोनों को उतार देंगे। तो दो से हमारे वापस दो हो गए। फिर आपने दो फंदे उल्टे बनाने हैं, फिर से धागा पीछे करना है, दो फंदे को हल्का सा लूज कीजिए, आगे से सिलाई डालिए और दो का एक कर दीजिए। तो दो का एक करने से एक फंदा कम हो गया। दोनों को अलग-अलग करेंगे और ये जो हमारा फर्स्ट वाला फंदा है इसमें हम सिलाई डालेंगे आगे से और इसको हम सीधा बुनकर दोनों को एक साथ उतार लेंगे। फिर हमने वही दो उल्टे करने हैं और दो से डिजाइन बनाना है। तो फ्रेंड्स ऐसे ही करते हुए आप सिलाई को कंप्लीट कीजिए। और इस सिलाई को कंप्लीट करने के बाद फिर उल्टी साइड से जो फंदे आपको सीधे दिखे उनको सीधा बना दीजिए और जो उल्टे दिखे उनको आप उल्टा बना दीजिए। बस जो मैंने चार सिलाई स्टार्टिंग में आपको बुनकर दिखाई हैं उन्हीं चार सिलाइयों को बार-बार रिपीट करते जाना है, तो बहुत ही शानदार आपका डिज़ाइन बनता चला जाएगा। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कीजिए ताकि आने वाली सभी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.